मंच तो छोटा था लेकिन मैसेज बहुत बड़ा इटावा के सैफ़ाई में इस मंच पर जो तस्वीर देखी उससे साफ हो गया कि यादो परिवार में अब चाचा भतीजे के बीच कोई मतभेद नहीं है SS मेमोरियल स्कूल में समाजवादी पार्टी की जन सभा में शूपाल यादो ने चाचा शूपाल यादो से पैर चुकर आश्रवाद लिया मंच से अकलेश ने ऐलान भी किया कि जो भी राजनीतिक दूरी थी वो खत्म हो चुगी है अब हम एक साथ है इसके बाद शूपाल यादो ने कुछ तस्वीरे ट्वीट की और लिखा कि लो सब हो गए एक इस जनसभा को और चाचा बतीजे में सुले को मैनपुरी उप्चुनाओं से जोड़ कर देखा जा रहा है जहां से अखलेश की पत्नी डिंपल स्पी कैंडिडेट है और डिंपल के सामने बीजेपी के रगुराज शाक के मैदान में है